एक व्यक्ति जो कि अपने जीवन में काफी सफल हो चुका था और एक दिन अपनी माँ के पास गया और बोला, माँ, आज जो कुछ मेरे पास है जिस सफलता की बुलंदियों को पा चुका हूँ वह सब आपके प्यार और ममता की देन है, इसलिए मैं चाहता हूँ आपने जो प्यार दिया मैं उसका ऋण चुकता करना चाहता हूँ। या सुनकर माँ आश्चर्यचकित हो गई और बोली, नहीं बेटा, मुझे अपनी ममता और प्यार के बदले कुछ भी नहीं चाहिए। यह तो मेरा फर्ज था कि मैं अपन बड़ी की मात्रा संतान के लिए किया, लेकिन वह व्यक्ति बार बार जिद करने लगा, नहीं माँ, मैं आपके प्यार और ममता के बदले कुछ देना चाहता हूँ, आप मांगो तो सही। बार बार जिद करने के बाद माँ बोली, ठीक है, क्या तुम मेरे साथ जैसे बचपन में सोते थे वैसे सो सकते हो क्या? यह बात सुनकर बेटा बोला, बस इतनी सी बात है तो जरूर मैं अपनी माँ के पास आज रात सोऊंगा। और जैसे ही रात हुआ व्यक्ति अपने माँ के पास सोने गया। माँ उठकर एक मग पानी ले आती है, अपनी तरफ जहाँ सोई थी उस तरफ इसे पानी डाल देती है, जिससे धीरे धीरे वह पानी उस व्यक्ति की तरफ भी चला गया और फिर नमी से वह व्यक्ति परेशानी महसूस करने लगा और दूसरी तरफ खिसक गया। तो फिर माँ ने और पानी डाल दिया, जिससे नमी महसूस हुआ तो वह तुरंत उठ गया और अपनी माँ के हाथ में मग देखकर गुस्से से बोला, आप क्या कर रही हो माँ, मुझे सोने क्यों नहीं देती हो? आप मुझे गीले बिस्तर पर भला कैसे सुला सकती हो? तो माँ बोली, बेटा, जब तुम बचपन में मेरे साथ सोते थे तो ऐसे ही तुम भी बिस्तर गीला कर देते थे और फिर मैं दूसरी तरफ तुम्हें करके खुद गीले स्थान पर सो जाती थी। तुम तो मेरे प्यार और ममता का कर्ज चुकाना चाहते हो जो मैंने तुम्हारे लिए किया था, क्या तुम मेरे लिए थोड़ा सा भी नहीं कर सकते? केवल एक रात के लिए गीले में सो नहीं सकते हो। यदि तुम ऐसा कर सकते हो तो मैं समझ जाऊंगी कि तुमने मेरी ममता का कर्ज चुका दिया है। मां की बातें सुनकर अब उस व्यक्ति की आंखें खुल गई थी। उसे अब समझ आ चुका था कि जो मां अपने न जाने कितने रातों को मेरी खुशी के लिए ऐसे ही गुजार दिया है, भला उस मां का कर्ज कैसे चुकता किया जा सकता है। अब वह अपने किए पर शर्मिंदा था। इस दुनिया में चाहे कितने भी ऋण और कर्ज हो, चुकाए जा सकते हैं, लेकिन माँ के प्यार और ममता के मूल को कभी भी नहीं चुकाया जा सकता है। यहाँ तक एक माँ भी अपने पुत्र को इस संसार में पाने के लिए सारे दुखों को भूल जाती है। एक संतान जो कि माँ के कलेजे का टुकड़ा ही होता है, जिसे चाहकर माँ अपने संतान को कभी भी अपने से अलग होते हुए नहीं देखना चाहती।
है। माँ को चाहे कितने भी दुख में क्यों ना हो, लेकिन एक माँ ही अपनी संतान के हित की बात हर घड़ी सोचती है। इसलिए हमें भूल कर माँ की ममता और प्यार का मोल नहीं लगाना चाहिए। अगर कुछ देना ही है तो हमें अपनी माँ के प्रति हमेशा प्रेम बनाए रखना चाहिए, क्योंकि इस दुनिया में हमारी माँ जैसी कोई दूसरी चीज भ बड़ी ई की मात्रा नहीं।